सर्फ प्रथम तो मैं आज के इस दिन भारतिय जंता पाठी के राष्ट्रे अध्यक्ष स्वी जेपी नड्डा जी, इस देश के यश्यस्वी प्रधान मंत्री आदर्णिय नरेंद मोदी जी, इस देश के कर्मयोगी ग्रह मंत्री आदर्णिय अमिच्छा जी और समस्त भारति जनता पार्टी नेत्रत का मैं धन्यवाद अर्पित करता हूं कि उन्होंने आज भारते जनता पार्टी परिवार में मुझे सदस्ता और सम्मान दिया है और ये मेरे जीवन राजनेतिक जीवन का एक नया अध्याय शुरू हो रहा है जैसे कि आप जानते हैं मेरा कॉंग्रेस पार्टी से तीन पीडियों का साथ रहा है तो ये महतपूर्ण निर्ने जो मैंने लिया है बहुत विचार, मंधन और सोच के बाद मैं इस फैसले पे पहुँचा हूं और सवाल ये नहीं है आज कि मैं किस दल को छोड़के आ रहा हूं मगर सवाल ये है कि किस दल में जा रहा हूं और क्यूं जा रहा हूं ये मैंने पिछले कुछ वर्षों से आट-दस सालों से महसूस किया है अपने अनुभव में राजनितिक जीवन में लोगों से मिलके भ्रमन करके देश भर में कि अगर आज कोई इस देश में असली माने में कोई राजनितिक दल है जो संस्थागत इंस्सिट्यूशनल दल है वो भारत जन्ता पाटी है बाकी दल तो ब्यक्ति विशेश और शेत्रिय शेत्र के हो गए मगर राश्ट्रिय दल के नाम पे अगर आज भारत में कोई दल है तो भारत जन्ता पाटी है और जिस चुनौतियां और परस्तितियों से हमारा देश और विदेश में भी हमारी सीम पे भी जो चुनोतियों का सामना कर रहा है उसके लिए अगर आज इस देश हित में कोई दल और कोई नेता सबसे उप्युक्त और मजबूती के साथ खड़ा है देश हित में तो भारते जिंता पाटी और प्रधान मंत्री नरेंद मोधी जी है। प्रधान मंत्री जी रात दिन भारत की सेवा में निसार्थ लगे वे हैं। प्रधान मंत्री जी की प्रती है। और वो जो नए भारत का निर्मान कर रहे हैं। उसमें मुझे भी एक सदस्ता जो आज मैंने घ्रहन किये भारते जंता पाटी की। एक योगदान छोटा सा करने का भारत के प्रती, भारत की जंता की आने वाले पीडियों के प्रती करने का अफसर मिलेगा। यह मैंने विचार करके इस निर्ने पर पहुंचा हूं। कल्यानकाडी योजना हैं तो पुदान मंत्री जी ने की हैं जो गाउं गाउं हम देखते हैं। चाहें विदुतिकरण हों, शोचाले हों, गैस योजना हों। काम उन गरीबों का ध्यान रखा है और उन लोगों का ध्यान रखा है, जो असली में जरूरत-मंद है। और दूसरा करण यह भी है कि जिस दल में मैं था, मुझे यह महसूस हूने लगा, कि हम लोग राजनीत में हैं। और राजनीत एक माध्यम है, दल भी माध्यम है, अगर आप अपने लोगों के हितों की रक्षा नहीं कर सकते, उनके लिए काम नहीं आ सकते, तो आपका राजनीत और दल से में रहने में क्या हो चित तो यही मेरे मन में, और चाहे वो देशित हो, चाहे वो प्रदेश हो, चाह नहीं हो सकते और आपके इस लायक नहीं है कि आप अपनी जनता के हितों की रक्षा कर पाएं तो वो मुझे महसूस होने लगा कि वो कॉंग्रस पार्टी में नहीं कर पा रहा हूं भारत जनता पार्टी वो माध्यम बनेगा वो सशक संगठन देश व्यापी इतना संगठन इत इत्रित जो आज देश को जरुवत है मैं इस बक्त ज्यादा बोलना नहीं चाहता मेरा काम बोलेगा मैं धन्यवाद देना चाहता हूं सभी मेरे उन कॉंग्रेजनों का जिनका मुझे आशरवाद मिला और साथियों का इतने वर्ष तक मगर अब मैं समर्पत एक गोविल जी आप सब जानते हैं आपका धन्यवाद दूँगा एक कारकरता के रूप में भारते जनता पाठी के मैं कार करूँगा और वो है उद्देश सबका विकास और सबका साथ जो उद्देश है एक भारत और श्रेश भारत का वो लेके एक कारकरता के रूप में मैं काम करूँगा बहुत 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 भी नहीं